हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवाना सिंधी, स्वागत है आपका Classic Tadka में। तो आज हम बनाने वाले हैं एक शाही dessert यानी कि शाही टुकड़े। इस Recipe में बेहद आसान बेसिक से इंग्रेडिएंट से बनकर रेडी हो जाती है और ये बहुत ही कम समय में बन जाने वाली सिंपल Recipe है। आपके घर पे कोई भी गेस्ट आने वाले हो तो आप ये फटाफट से Recipe बनकर रेडी कर सकते हो। ऑलमोस्ट ये सभी का फेवरेट dessert होता है। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं शाही टुकड़े किस तरीके से बनाएं। ये हमने एक कढ़ाई ले ली है और गैस की फ्लेम को हमने स्टार्ट कर दिया है। स्टार्टिंग में हम गैस की फ्लेम को फुल रखेंगे और हम इसमें कम से कम 1 लीटर जितना दूध ऐड करेंगे और दूध को अच्छे से उबलने के लिए रख देंगे। और दूध के अलावा मेरे पास जो फ्रेश क्रीम है वो भी मैं इसमें ऐड करूँगी। मैंने कम से कम 1 कटोरी जितना फ्रेश क्रीम ऐड किया है और उसको अच्छे से हम उबलने देंगे। देखिए दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है और हम चम्मच को चलाते रहेंगे ताकि दूध नीचे ना लगे। अब हम दूध के अंदर शक्कर ऐड करेंगे। मैंने 3 से 4 कटोरी शक्कर ऐड की है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कीजिए, आप जितना मीठा खाना पसंद करो उसके हिसाब से। ये हमें दूध की चाशनी रेडी करनी है। और शक्कर डालने के बाद मैंने 1/4 चम्मच इलायची पाउडर डाला है और थोड़ा सा मैंने केसर ऐड किया है। आप चाहो तो केसर को भिगो कर भी डाल सकते हो। मैंने डायरेक्टली केसर डाला है 1 चुटकी जितना, और वो डालने के बाद अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और दूध को अच्छे से उबालते रहेंगे। 5 से 10 मिनट तक हम दूध को उबालेंगे। उसके बाद मैंने ये 1 कटोरी मिल्क पाउडर लिया है और मिल्क पाउडर डालने के बाद उसको भी अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। और ये मैंने रोज़ एसेंस लिया है, इसकी मैं 4 से 5 बूंदें इसमें ऐड करूँगी और हम फिर से दूध को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इस टाइम पे हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। ये मैंने बड़ी साइज़ की ब्रेड ले ली है और ब्रेड की जो कॉर्नर होता है वो हम छुरी की मदद से मैं उसे निकाल लूँगी। आप चाहे तो निकाल लें वरना रहने दें। इसी तरीके से मैं सभी ब्रेड की जो स्टार्टिंग होती है कॉर्नर वो मैं निकाल दूँगी और उसके इस तरीके से हम पीसेस कर लेंगे। आप जैसा भी सेफ रखना चाहो आपके हिसाब से आप रख सकते हो। देखिए मैंने इस तरीके से इसको कट कर लिए हैं और ये कट करने के बाद फिर से मैं इसको और छोटा करूँगी। इसको हम बीच में से फिर से हम कट करेंगे। बस ये साइज़ के हमें टुकड़े रेडी करने हैं ब्रेड के और इसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे।
दूसरी साइड पे हमने एक पैन रख लिया है। गैस की फ्लेम को हम मीडियम स्लो रखेंगे। उसमें मैंने 250 ग्राम जितना शुद्ध घी ऐड किया है और घी गर्म हो जाने के बाद जो हमने ब्रेड के स्लाइस किए हैं वो हम इसमें फ्राई कर लेंगे। आप चाहो तो घी की जगह पे आप ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप घी में बनाएं, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। देखिए हमने ब्रेड के सभी स्लाइस को इस तरह से गोल्डन ब्राउन कर लिया है। सुनहरा होने तक हम उसे इस तरह से फ्राई करेंगे और उसे निकाल लेंगे। इससे ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है। इसी तरीके से मैं सभी ब्रेड की स्लाइस को फ्राई करके निकाल लूँगी। आप चाहो तो इसे टिश्यू पेपर रख के उसे ठंडा कर सकते हो, तो उसका एक्स्ट्रा ऑयल भी निकल जाएगा। देखिए सेम प्रोसेस से मैंने सभी ब्रेड को फ्राई कर लिया है। और जो हमने रबड़ी की तरह जो दूध की चाशनी बनाकर रखी थी गाढ़ी वाली, वो ठंडी हो चुकी है और इस तरीके से मैंने उसे एक प्लेट में निकाल लिया है और इस तरीके से सभी ब्रेड की स्लाइस को जमा दिया है। अब इस पर हम ड्राई फ्रूट डालेंगे। सबसे पहले आप जो भी ड्राई फ्रूट खाना पसंद करो वो इस पर डाल सकते हो। मैंने किशमिश डाली है और पिस्ता डाला है कट करके। दूध की चाशनी को हमने जो रेडी किया उसे आप ठंडा होने के बाद ही इसमें ब्रेड ऐड करें, वरना आपकी ब्रेड बिल्कुल मैश हो जाएगी। और लास्ट में हमने गुलाब की पत्तियां ली है, वो हम इस पर डाल देंगे। तो ये हमारी शाही टुकड़े की Recipe बनकर रेडी हो गई है खाने के लिए। आप इसे फ्रिज में आधा या 1 घंटे के लिए आप ठंडा होने के लिए रख दें और उसके बाद आप इसे इंजॉय करें। तो आप भी ये एक शाही dessert बनाइए और अपनी फैमिली मेम्बर को खिलाइए और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको ये शाही टुकड़े की Recipe कैसी लगी। और ये dessert ऐसा है कि जितना आप इसे ठंडा करके खाओगे तो इतना ही ये गाढ़ा होता जाएगा। तो आप भी इसे जब भी ट्राई करें तो इसी तरह दूध की जो चाशनी है वो इस तरह से थोड़ी पतली रखें, बिल्कुल गाढ़ी रबड़ी की तरह ना कर दें। हमें ज़्यादा ना जाड़ी रखनी है ना ज़्यादा पतली, हमें बराबर से रखनी है। तो आप भी बनाइए और शाही टुकड़ों की Recipe को एंजॉय कीजिए। और नई नई Recipe जानने के लिए मेरी चैनल Classic Tadka के साथ बने रहिए। और अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरी चैनल Classic Tadka को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि Classic Tadka को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दुआओं में याद कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।
वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करो ऐसे और बेल नोटिफिकेशन ऑन करो ऐसे और फिर लाइक करो ऐसे।